और यहाँ देखिए बहुत सारी सूखी मछली से मछली पकड़ा जाता है। हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? मैं अच्छी हूँ और उम्मीद है कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे। और आप लोग देख रहे हैं आज मेरे साथ मेरी सहेली है और हम लोग जा रहे हैं बाज़ार। और देखिए मेरे हाथ में थैली है। और आज हमारे यहाँ simdega Bazaar है और simdega Bazaar मंडे और थर्सडे को लगता है, सोमवार और बृहस्पतिवार को। तो वहीं जाने वाले हैं और बाज़ार जा रहे हैं, तो देखते हैं वहाँ क्या क्या मिलता है और जो भी मिलेगा हम लोग शॉपिंग करेंगे। तो आप लोग भी हमारे साथ चलिए और वीडियो में बने रहिए। अभी हम लोग बाज़ार पहुंच गए हैं और हमारे इस बाज़ार में शरबत से लेकर के सब्जियां हर चीज़ देसी मिलती हैं और सारी सब्जियां जो है ताज़ी होती हैं। और बाज़ार में हम लोग अपनी ज़रूरत की चीज़ें ख़रीदने के लिए आते हैं और हमारी जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं सारी चीज़ें जो हैं वो बाज़ार में मिल जाती हैं।
और अभी मैं हूँ चादर के दुकान में और ये जो चादर आप लोग देख रहे हैं इसको छोटे बच्चों को गोदी करने के लिए यूज़ किया जाता है और इसे हमारे यहाँ बेतरा लुगा बोलते हैं। और यहाँ जो आप लोग देख रहे हैं ये छोटे बच्चों के चूड़ी, पायल, महिलाओं के लिए सिंदूर, सिंदूर रखने की डिब्बियाँ और कुछ पूजा पाठ के सामान रखे गए हैं।
और अभी हम लोग एक चूड़ी की दुकान के पास में आ गए हैं। देखिए यहाँ बहुत सारी रंग बिरंगी चूड़ियाँ हैं, बहुत सुंदर सुंदर कलरफुल, कुछ कांच की हैं, कुछ प्लास्टिक की, ऐसे बहुत सारी चूड़ियाँ हैं और बहुत सुंदर सुंदर हैं। और इधर में देखिए जो है मछली पकड़ने का जाल है, ये वाला, इससे मछली पकड़ा जाता है।
ये वाला जो जाल है इसको करंट जाल बोलते हैं। तो मैं सोच रही थी कि इससे करंट आता होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है, इसका नाम ही है करंट जाल। और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये जड़ी बूटी की दुकान है। यहाँ तरह तरह की जड़ी बूटियाँ हैं और इन जड़ी बूटियों से बहुत तरह की दवाइयाँ बनाई जाती हैं।
और यहाँ देखिए बहुत सारी सूखी मछलियाँ हैं। ये है चिंगड़ी मछली, ये क्या मछली है क्या? ये गुदलू मछली है। और ये वाला और ये वाला पोठी मछली सब है। और बहुत सारी सूखी मछलियाँ हैं यहाँ। और यहाँ पर बहुत सारी सूखी हुई साग है और इसको हमारे यहाँ गुड़ा बोला जाता है और इसका मार झोर बनाया जाता है। ये बहुत सारी है। ये यहाँ पर देखिए सखुआ का पत्ता का कटोरी, जिसको हम लोग दोना बोलते हैं, ये भी बिक रहा है और ये माँ बेच रही है। <laughs> इसको पुटली बोलते हैं। और क्या काम होता है इसका भैया?
पुतली बोलते हैं। ये शादी का हम लोग सेट में देते हैं।
अच्छा, ये शादी का सेट में जाता है। और
और इसको हाँ हाँ इसका पूरा सेटिंग में देते हैं। और इसको बेनवा बोलते हैं इसको।
अच्छा, और इसको बेनुआ बोलते हैं। ये देसी हम लोगों का पंखा है, दूल्हा दुल्हन को हवा लगाने के लिए है।
और ये भी लगता है उसी में, इसको बोलते हैं वो सुपली बोलते हैं।
और इसको सुपली बोलते हैं, बोल रहे हैं भैया।
फिर इसको लगता है उसी में सेट में जाता है। इसको लावा भूनने के लिए खिड़का लगता है।
अच्छा, हाँ।
इतना सामान जाता है पूरा शादी में।
<laughs> शादी के लिए ये सारे सामान यूज होते हैं। ये सारे बांस के ही बने हुए हैं।
हाँ हाँ दौरा भी जाता है, ये दौरा भी।
और हाँ,
दो ठो दौरा जाता है और दो को सुपली जाता है, दो ठो बेनवा जाता है, तीन को खुटली जाता है।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है।
दो सौ तो बेचली दीदी।
ये देखिए का का दाल बने के बताओ, का का दाल बना है बताओ। सब दाल ने <laughs> सब दाल है बोल रही है माँ। ये है उड़द दाल, उधर है मसूर दाल, उधर कुर्थी दाल है। तो मैं कुर्थी दाल ले लेती हूँ। ये वाला दे दे, ये वाला डब्बा से दो डब्बा, तो मैं भी दाल ले लेती हूँ।
और यहाँ दाल को नापने के लिए चार तरह का डब्बा है, दस रुपये, बीस रुपये, चालीस रुपये और साठ रुपये वाला। तो मैं कुर्थी और उड़द दाल ले लेती हूँ।
और यहाँ पर आप लोगों को तरह तरह के प्लास्टिक के सामान और चाकू छुरी ये सब सारी चीज़ आप लोगों को मिल जाएंगे। ये देखिए, ये हमारे सारे मार्केट में जो ये सारे सामान भी मिलते हैं। और यहाँ देखिए तरह तरह की मिठाई, टोस्ट और बिस्किट वगैरह हैं। और देखिए ये वाला काजू बिस्किट है और इसको हमारे यहाँ लट्ठो बोलते हैं। ये सारी चीज़ें हैं यहाँ। और यहाँ पर हम लोग आए हैं, यहाँ पर दतवन है देखिए, और ये बैलों को बांधने के लिए रस्सी वगैरह है। ये वाला है बिना लाइसेंस का बंदूक <laughs> जिसको गुलेल बोलते हैं। ये देखिए इस तरह का रहता है, इसे जानवरों को और चिड़ियों को मारा जाता है, इस तरह का होता है। और इसको बनाने के लिए ये वाला जो रबर है इसका यूज़ किया जाता है। और यहाँ पर एक चप्पल दुकान है। और इधर में देखिए यहाँ पर एक झाड़ू का दुकान है और यहाँ पर झाड़ू बिक रहा है इधर देखिए। और इधर में कुछ कुछ दाल वगैरह है।
और ये है एक सिंगार का दुकान और यहाँ सिंगार की हर एक चीज़ें मिल जाती हैं। कानफूल, चूड़ी, नेल पॉलिश, माला, बिंदी, हर एक चीज़ मिल जाती है। तो मुझको बिंदी लेना है तो मैं बिंदी भी ले लेती हूँ।
और यहाँ देखिए यहाँ तरह तरह के साबुन है।
और ये एक बर्तन का दुकान है, ये घर में यूज़ करने के लिए या फिर शादी ब्याह में लेने देने के लिए यहाँ से बर्तन मिल जाते हैं। और ये है मिट्टी के बर्तनों का दुकान। यहाँ आपको शराब बनाने से लेकर के खाना बनाने तक के हर एक तरह के मिट्टी के बर्तन मिल जाएंगे। और यहाँ घड़ा, सुराही, तवा वगैरह सारे चीज़ मिल जाते हैं। तो मुझको एक तवा लेना है तो मैं एक तवा ले लेती हूँ। और ये एक मिठाई की दुकान है। यहाँ हमारे यहाँ की लोकल मिठाई मिल जाती है, जैसे धुसका, बारा, बालूशाही, आलू चॉप, समोसा, जलेबी। और सभी लोग जो हैं वो अपने बच्चों के लिए मिठाइयाँ लेकर के घर ज़रूर जाते हैं।
इस बाज़ार में बहुत दूर दराज के गांवों से भी लोग आते हैं और अपने यहाँ जो भी जंगल में पाए जाने वाले फल फूल या फिर कंद वगैरह जो होते हैं उन सभी चीज़ों को लेकर के आते हैं बेचने के लिए। और हमारे यहाँ जो है बारिश पर आधारित होती है हमारे यहाँ की जो खेती है वो, अगर अच्छी बारिश होती है तो अच्छी फसल होती है हमारे यहाँ। और वैसे सिंचाई के हमारे यहाँ साधन नहीं है ज़्यादातर, तो हमारे यहाँ जो भी हम लोग छोटे पैमाने पर खेती करते हैं, जो भी हमारे यहाँ जो खाने के बाद जो फसल बच जाता है उसको भी हम लोग लाते हैं मार्केट में बेचने के लिए। और जो भी पैसा मिलता है उनसे जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वो सारे लोग जो हैं वो ख़रीदारी करते हैं। और यहाँ जो ये दीदी बेच रही है बीस रुपये दोना देमता बेच रही है। और देमता जो होता है वो जंगल में पाए जाने वाला एक चींटी का अंडा होता है, जो कि हमारे यहाँ झारखंड में बहुत खाया जाता है। और ये जो कंद आप लोग देख रहे हैं ये हमारे यहाँ जंगलों में या फिर बागान में पाए जाने वाला एक कंद है, जिसको हमारे यहाँ आरू बोलते हैं और इसकी हम लोग सब्जी बना करके खाते हैं। और ये जो आप लोग देख रहे हैं साग और मछलियों को अलग अलग करके रखा गया है, तो इसको हमारे यहाँ खेजा बोला जाता है। और एक खेजा मछली का दाम बीस रुपया होता है। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा फल और सब्जी वगैरह रखे गए हैं। तो ये लोग जो हैं ये सब्जी और फल के व्यापारी हैं, ये बाहर से सब्जी और फल वगैरह लाते हैं और यहाँ के मार्केट में बेचते हैं और अच्छा मुनाफा कमाते हैं।
और अभी हम लोग आ गए हैं होटल में नाश्ता करने के लिए। और उधर मेरी सहेली जो है वो नाश्ता कर रही है। और नाश्ते में हम लोग खा रहे हैं समोसा। जब हम लोग बाजार आएंगे और ये सब चीज़ें नहीं खाएंगे ये तो हो ही नहीं सकता है। तो देखिए हम लोग अभी समोसा खा रहे हैं।
और ये हैं प्रदीप भैया, जिनके यहाँ हम लोग नाश्ता किए। और प्रदीप भैया जो है आप लोगों को हेल्दी और स्वस्थ दिख रहे होंगे, लेकिन प्रदीप भैया के किडनी में प्रॉब्लम है और सप्ताह में तीन दिन इनका डायलिसिस होता है। लेकिन भैया जो है बहुत ज़्यादा मेहनती हैं। और simdega Bazaar के दिन इनका होटल लगता है, सोमवार और बृहस्पतिवार के दिन simdega Bazaar में। तो अगर आप लोग सिमडेगा के आसपास के हैं तो इनके होटल में आकर के नाश्ता कर सकते हैं और इस तरह से इनकी छोटी सी मदद आप लोग कर सकते हैं।
अभी हम लोग बाजार से आ गए हैं और देखिए हम लोग बहुत सारा सामान लेके आए हैं। तो ये है बांस का चारी बोलते हैं हमारे यहाँ, बांस का ये होता है पत्तल वगैरह सिलने के लिए। और ये बिंदी लेके आई हूँ मैं। और ये देखिए मिट्टी का बर्तन है, ये इसको तावा बोलते हैं और ये उसका ढक्कन है ऐसा।
और अर्पण के लिए मिठाई, इलेक्ट्रो मिठाई। और इधर देखिए ये उड़द दाल है और ये कुर्थी दाल है और एक छोटा सा सूप लेके आई हूँ। तो आज आप लोगों को मेरा वीडियो देख करके कैसा लगा आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। अब हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।